नमस्कार विद्वानों, स्वागत आप सबका मिशन ज्ञान के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। Blood Relation आज हम पढ़ेंगे, रक्त संबंध। तो आप सभी से एक सवाल, what is the basic difference between a relation and a blood relation, बताइए। पहला क्वेश्चन बहुत आसान सा क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है। तो देखिए जनाब, बात सिर्फ इतनी सी है कि जब आपका बर्थ होता है, जब आपका जन्म होता है, और जन्म होते ही जो आपके साथ में रिश्ते जुड़ जाएं वो सब आपके Blood Relation में, और एक जनरेशन जब आपकी शादी हो जाती है उसके बाद में आप चलाते हैं वो सब जो है वो Blood Relation में आता है, और बाकी जब जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो आपके रिलेशन में आती है, चाहे वो आपका फ्रेंडशिप हो चाहे कुछ और हो, ये सब रिलेशंस हैं। और विद्वान लोगों, बात करेंगे आपके एग्जाम के हिसाब से, तो इसमें तीन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले हम जो पढ़ेंगे वो बेस्ड ऑन पजल पढ़ेंगे। पजल का मतलब क्या है कि इसमें आपको एक परिवार के बारे में बताया जाएगा। जैसे कि मैं कहूँ कि एक परिवार में सात लोग हैं, जिसमें ए और डी जो है वो विवाहित हैं, और इसके अलावा मतलब बी सी का बेटा है, सी की विवाह जो है वो बी के साथ हुआ, इस तरीके से। तो ये तो आपका बनेगा पजल बेस। इसके बाद में बात करेंगे कोडेड। एग्जाम के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कोडेड में क्या होता है कि आपके जो है वो बीच में सिंबल दिए जाते हैं, जैसे कि ए प्लस बी का अर्थ है ए बी का पिता है, ए माइनस बी का अर्थ है कि ए बी की माता है, ए इंटू बी का अर्थ है ए बी का भाई है, A divide B is equal to मतलब क्या है कि ए जो है वो बी की बहन है, इस तरीके से। और उसके बाद में एक इक्वेशन दिया जाता है और उसके बेस पर रिलेशन निकालने होते हैं। और थर्ड टाइप जो हम पढ़ेंगे वो आपका पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन बेस, मतलब एक महिला जो है वो एक पुरुष का परिचय कराते हुए कहती है कि इसके दादा की, की जो माता है वो मेरे पिता की पत्नी है, इस तरीके से रिलेशन जो है वो आपका दिया जाता है और उसमें रिलेशन निकालना होता है। बहुत इजी इजी कॉन्सेप्ट है, लेकिन अगर मैं इसको पूरे टॉपिक को सिर्फ दो चीज़ों में डिवाइड करूं तो वो है आपके डबल जी। अगर आपको इन दो जी के बारे में अगर आपको पता है तो आप पूरा टॉपिक जो है वो बहुत आसानी के साथ में उड़ाएंगे। अब यार ये क्या क्या नाम है, देखिए पहला जी है, इसका मतलब है जनरेशन, यानी कि आपको क्वेश्चन के अंदर पीढ़ियों का पता होना चाहिए, पीढ़ी का पता होना चाहिए, ठीक है जी। और दूसरा है जी फोर क्या है, जेंडर। तो जनरेशन और जेंडर अगर आपको बहुत अच्छे से अगर आपको पता है तो आराम के साथ में जो है वो आप क्वेश्चन जो है वो उड़ा पाएंगे। जनरेशन और दूसरा क्या है आपका जेंडर। तो इन दोनों के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि हमें क्या करना होगा, डायग्राम बनाना पड़ेगा, क्योंकि एक परिवार के सात लोगों के बारे में बता दिया, हम क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते सबके बारे में तो याद नहीं कर सकते ना, तो इसके लिए अपने को जनरेशन जो है वो डायग्राम अपने को देखना पड़ेगा। यहाँ पर एक सुंदर सा डायग्राम जो है वो आपको नजर आ रहा होगा। अब आप कहेंगे कि सर इंग्लिश में लिखा हुआ है, हम तो हिंदी मीडियम के विद्यार्थी हैं। देखो जी भाई साहब, बात सिर्फ इतनी है कि Blood Relation वाले टॉपिक में रिश्ते जो है वो आपको इंग्लिश में भी याद होने चाहिए। क्यों? क्योंकि सिस्टर इन लॉ आ गया मान लीजिए, तो हिंदी में कई बार ऐसे नाम लिखा होता है ए बी की का सिस्टर की सिस्टर इन लॉ है। अब बताओ, अब सिस्टर इन लॉ को भाभी मानोगे कि ननद मानोगे? अब ये तो आप पे पड़ेगा ना, देवरानी है कि जेठानी है, ठीक है ना, साली है, पता नहीं क्या है। तो ये अपने को सब चीज़ें जो है वो अपने को आ, साथ में लेके चलनी पड़ेगी। हिंदी और इंग्लिश दोनों में रिश्ते जो है वो आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं, यहाँ पर मैंने पांच पीढ़ियाँ जो है वो बनाई है।
सबसे पहले हम अपनी पीढ़ी की बात करते हैं। अपनी पीढ़ी का मतलब जैसे कि मैं खुद हूँ, अब मेरे बराबर में जो है मेरे साथ की पीढ़ी के कौन कौन लोग हैं, मेरे साथ की पीढ़ी के लोग मेरे बराबर में लिखे जाएंगे, मेरे पापा की पीढ़ी के लोग मेरे पापा के बराबर में लिखे जाएंगे, मेरे दादाजी की पीढ़ी के लोग दादाजी के बराबर में लिखे जाएंगे, मेरे बेटा या बेटी के पीढ़ी के लोग उनके बराबर में लिखे जाएंगे, इस तरीके से। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो मेरी पीढ़ी का जो है वो कौन हो सकता है, मेरा भाई या फिर मेरी क्या बहन, यानी कि ब्रदर और सिस्टर जो है वो मेरी पीढ़ी के लोग हैं। क्योंकि मैं इस टॉपिक में आपको बार बार कहूँगा कि यार ये वाला आदमी जो है वो बराबर में लिखेंगे कि ऊपर या नीचे, बस इतना सा काम। इसके अलावा कुछ भी चीज़ें जो है वो आपके दिमाग में जो है वो दिमाग में लेनी नहीं है, ठीक है जी। अच्छा, भाई और बहन जो है वो बराबर की पीढ़ी के हैं। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं हस्बैंड और वाइफ, वो भी जो है वो सेम ही पीढ़ी में तो विवाह करते हो, अलग अलग पीढ़ी में थोड़ी ना करते हैं। पति और पत्नी, ठीक है ना, वो सेम पीढ़ी के लोग हैं। अच्छा जी, इसके अलावा एक ब्रदर इन लॉ है, एक सिस्टर इन लॉ है। ब्रदर इन लॉ जो है वो इंग्लिश में तो ब्रदर इन लॉ हो गया, बट हिंदी के अंदर जो है वो ब्रदर इन लॉ कई सारे हो गए। क्या क्या हो गया, हो सकता है कि देवर हो, हो सकता है कि जेठ हो, हो सकता है कि साला हो, हो सकता है कि जीजा हो। तो ये सब जो है वो ब्रदर इन लॉ के अंदर आएंगे। देवर, जेठ, साला, जीजा, ये सब जो है वो ब्रदर इन लॉ के अंदर आएंगे। Sister in law, sister in law के अंदर क्या आ जाएगा, या तो हो सकता है कि देवरानी हो जाए, ठीक है जी, जेठानी जो है वो आपका हो सकता है, देवरानी, जेठानी, साली हो सकता है, ननद हो सकता है, भाभी हो सकता है, ये सब जो है वो किस में आएंगे, सिस्टर इन लॉ में। तो भाई बहन, brother in law, sister in law, husband wife और इसके साथ में कजन, यानी कि आपके चाचे का लड़का है ना, आपके मामा का लड़का या लड़की, आपके बुआ का लड़का या लड़की, चचेरा, ममेरा, फुफेरा भाई बहन जो होते हैं वो आपके कजन, ये सब जो है वो सेम पीढ़ी के लोग हैं, मतलब हमारी पीढ़ी के लोग हैं। जब कभी भी ऐसा कहा है कि ए बी का कजन है तो वो बराबर में लिखा जाएगा, ठीक है जी। तो ये अपनी जनरेशन की बात होगी, डन हो गया। अच्छा जी, आगे की तरफ बढ़ते हैं। आगे जो है वो मान लीजिए कुछ इस तरीके से दिया गया है कि आपके ऊपर पीढ़ी की बात करते हैं कि आपसे एक जनरेशन ऊपर जो है, मतलब एक पीढ़ी ऊपर कौन से लोग रहते हैं। तो यार सीधी सी बात है कि हमसे एक पीढ़ी बड़े जो है वो आपके कौन होंगे, आपके फादर, फादर और मदर जो है वो आपके होंगे, यानी कि आपके पिताजी और आपकी माताजी जो है वो आपसे पीढ़ी में बड़े हैं। तो जब कभी भी पिता या माता की बात आएगी तो वो हमसे कहाँ लिखा जाएगा यार, ऊपर लिखा जाएगा, ठीक है जी। अच्छा जी, माता और पिता अगर आ गए हैं तो मदर इन लॉ और father in law, mother in law यानी कि सास और फादर इन लॉ यानी कि ससुर, वो भी आपसे जो है वो ऊपर लिखे जाएंगे। इसके साथ साथ आपके अंकल और आंट, वो भी आपसे जनरेशन में जो है वो बड़े होते हैं। अंकल में क्या क्या आ जाएगा, आपके चाचा हो सकते हैं, ठीक है जी। अब आपका कभी भी यहाँ पर ऐसा नहीं आएगा ए बी का ताऊ है, बड़े पापा, या आप कुछ इस तरीके से कहते हो, बाबोसा कहते हो, जो आप कहना चाहें, लेकिन है ना वो चाचा अंकल की श्रेणी में आएंगे, ठीक है जी। इसके साथ साथ चाचा के बाद की अगर मैं बात करूं कि आपके जो मामा होंगे वो आपके, क्योंकि पेटर्नल और मेटरनल वर्ड जो है वो ज़्यादा यूज़ में नहीं आते हैं, अगर फिर भी आते हैं तो मेटरनल अंकल का मतलब होता है मम्मी की साइड से रिश्ता और पेटर्नल अंकल का मतलब पापा की साइड से, पी फॉर पापा की साइड से वाला रिश्ता, एम फॉर मम्मी की साइड से, तो मेटरनल हो गया, ठीक है। तो चाचा और मामा, ठीक है जी। इसके अलावा फूफा जी जो होते हैं या फिर मौसा होते हैं, ये सब जो है वो आपके किस में आएंगे, अंकल में आएंगे। और आंट के अंदर चाची हो सकता है, मामी हो सकता है, बुआ हो सकता है, ठीक है ना, या मौसी हो सकता है, ये सब जो है वो किस में आएंगे, आंट के अंदर आएंगे, राइट। तो आपको आपसे एक पीढ़ी ऊपर जो है वो पता लग गया होगा। अगर उनसे ऊपर जाएं, जैसे कि हमारे ऊपर हमारे मम्मी पापा, तो उनसे ऊपर उनके मम्मी पापा, यानी कि ग्रैंडफादर। अब ग्रैंडफादर जो है वो पेटर्नल भी हो सकता है, मेटरनल भी, यानी कि दादा या नाना, ठीक है ना, या फिर दादी या नानी जो है वो आपकी हमसे एक पीढ़ी से भी ऊपर पीढ़ी पे जो है वो रहते हैं। समझ में आ गया? चलो जी, मैं इसका जो है वो याद करवाने वाला हूं आपको। ऐसा नहीं है कि अपन जो है वो ऐसा डायग्राम बनाए और सीधे सीधे उड़ाते चलेंगे। हमसे नीचे पीढ़ी में जो है वो लोगों की बात करते हैं। सबसे अगर मैं नीचे की तरफ अगर मैं बात करूँ ना विद्वान लोगों, तो चलो भाई यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपसे नीचे जो है वो पीढ़ी में कौन आएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो आपका क्या हो गया, बेटा, और इसी के साथ साथ में क्या हो गया, बेटी। बेटा या बेटी जो हमसे नीचे पीढ़ी में लिखे जाएंगे। इसके अलावा बहुत जरूरी रिश्ते ब्लड रिलेशन, यानी कि अपने क्वेश्चन के हिसाब से सन इन लो और डॉटर इन लो, यानी कि दामाद और पुत्र वधु जो है वो हमसे पीढ़ी में जो है वो नीचे रहेंगे। दामाद और पुत्र वधु जानते हो कि दामाद मतलब बेटी का हस्बैंड और पुत्र वधु मतलब बेटे की वाइफ, ठीक है जी। इसके अलावा नेफ्यू, भतीजा या भांजा, भतीजा या भांजा आप जो है वो बहुत अच्छे से जानते होंगे। भतीजा या भांजा नेफ्यू होता है, ठीक है जी, वो हमसे पीढ़ी में नीचे होता है। और भतीजी या भांजी नीस, ठीक है जी, ये जो है वो हमसे कहाँ होती है, एक पीढ़ी नीचे होती है। और उनसे भी एक पीढ़ी नीचे की अगर मैं बात करूं तो पोता पोती और नाती और नातिन, पोता या नाती एक ही बात आपका मैटरनल पेटर्नल आ सकता है, फिर भी नाम अगर आए तो पोता आप जानते हैं कि यानी कि पापा की साइड से रिश्ता होगा, नाती मतलब क्या होता है, दोहिता जिसको कहते हैं। इसी प्रकार पोती या नातिन यानी कि दोहिती, ठीक है जी। तो ये आपके सो है वो सारी की सारी क्या हो गई अपनी ब्लड रिलेशन जो वाली जो जनरेशन है उसका एक डायग्राम हो गया। अब इसको जो है वो कंफर्म तरीके से अपन देखते हैं दिमाग के अंदर क्या जो है वो अपना बन सकता है। चलिए अब आइए, यहां पर विद्वान लोगों बात सिर्फ इतनी सी है कि अपने को दो जी जो है वो ध्यान में रखने थे, ठीक है। और दो जी के अंदर पहला जी जो है वो आपका क्या हुआ, जनरेशन का हुआ, और जनरेशन के बारे में जो है वो आपको पता लग गया होगा। और दूसरा जो है वो आपका किसका है, जेंडर का है। बात खत्म। ये दो ही जनरेशन के बारे में, दो ही जी के बारे में अपन बात कर रहे थे। अच्छा अब सुनो मेरी बात, अब अपन जो है वो थोड़ा सा मैं आपको याद करवा देता हूँ, आपका याद करना बहुत ज़रूरी है ना यार। जैसे कि मैं कहूँ कि हस्बैंड और वाइफ का रिश्ता आप बताओ बराबर में लिखेंगे कि ऊपर नीचे लिखेंगे? आपके दिमाग में क्लिक करेगा यार हस्बैंड और वाइफ का रिश्ता तो बराबर की पीढ़ी का होता है, एक ही पीढ़ी के लोग हैं तो मतलब बराबर में लिखेंगे। अच्छा, सास और अगर मान लीजिए किसी के सास के बारे में कहा जाए तो वो ऊपर लिखा जाएगा कि बराबर में? अब सास तो है वो हमारी जनरेशन के नहीं है, हमसे एक पीढ़ी ऊपर है तो ऊपर लिखे जाएंगे। अच्छा, पुत्र वधू के बारे में आ जाए तो हम हमसे नीचे लिखेंगे क्योंकि वो हमारे से पीढ़ी से नीचे है। तो एक जनरेशन का काम ये हो गया। दूसरा जेंडर, दूसरा जी जो है वो आपका क्या है, जेंडर। अब जेंडर में हम केवल और केवल जो है वो दो ही जेंडर के बारे में बात करेंगे। We respect the third gender, हम जो भी है बहुत सम्मान करते हैं, लेकिन हमें क्वेश्चन जो है वो सही करना और दो जेंडर पे बेस आएगा। अगर कहीं कहीं पर भी मेल आता है यानी कि पुरुष अगर आता है तो उसके लिए प्लस जो है वो डिनोट करेंगे, और फीमेल अगर आती है तो उसके लिए क्या लिखेंगे, महिला लिखेंगे, यानी कि माइनस जो है वो आपका लिखेंगे। तो फीमेल के लिए हम माइनस लिखेंगे और आपका आ, मेल के लिए यानी कि पुरुष के लिए अपन प्लस लिखेंगे। बस बात खत्म, इसके ज़्यादा इसके ऊपर नीचे कुछ भी नहीं करना। आपका टॉपिक अब केवल और केवल प्रैक्टिस का है, क्वेश्चंस को देखने का है। चलिए मान लीजिए कि आपके सामने कुछ इस तरीके की चीज, एक मान लीजिए अभी ये क्वेश्चन जो है वो बना नहीं है, क्वेश्चन नहीं बना, बट एक क्वेश्चन का एक टुकड़ा, एक सेक्शन है कि आपके लिए आया A is the father of B, A जो है वो बी का पिता है। अब इसका डायग्राम बनाना है केवल। तो दो जी थे, पहले तो उनको जनरेशन के अकॉर्डिंग सजाओ, जनरेशन के अकॉर्डिंग कि ये बताओ कि ये बराबर में लिखे जाएंगे कि ऊपर नीचे लिखे जाएंगे, कि रिश्ता किसका है, पिता का रिश्ता है। अब पिता का रिश्ता बराबर में आएगा क्या? आप सबका जवाब होगा नहीं, पिता का रिश्ता तो ऊपर या नीचे होता है। अब ऊपर जाएगा कौन सा, जो पिता होगा वही तो ऊपर लिखा जाएगा। इन दोनों में से पिता कौन सा है, ए या बी में से? ए है कि बी है, नहीं समझ आता तो ए के आगे क्या लिखा हुआ है, कोमा लगा हुआ है। कोमा का मतलब थोड़ा सा रुकना होता है। ए बी का पिता है, A is the father of B, तो अगर ए पिता है तो ए ऊपर लिखा जाएगा और बी कहां जाएगा, नीचे। एक जी का काम हो गया जनरेशन का। दूसरा काम क्या था, जेंडर का। जेंडर जो है वो भी अपने को बताना है। तो यहां पर विद्वान लोगों एक चीज समझो कि जिसका जेंडर हमें डिफाइन है उसका प्लस लगा दो या माइनस लगा दो, बाकी जिसका जेंडर डिफाइन नहीं हो तो उसके बारे में अपने को कुछ भी नहीं कहना है, ये दिमाग में रखना। तो A is the father, A father है तो क्या होगा, प्लस। क्या बी पर क्या लगाएं, प्लस लगाएंगे माइनस लगाएं? यार फादर की बेटी भी हो सकती है, बेटा भी हो सकता है, हमें तो बी के बारे में बताया नहीं, नहीं बताया तो हमें उसको ऐसा का ऐसा छोड़ देना है। क्लियर भाई? चलो तो अब आगे वाली स्लाइड का जो डायग्राम है वो आप सबको बनाना है, चलो बना दो।
A is the mother of B, A जो है वो बी की माता है। अगर ऐसा सेक्शन अगर आ जाए किसी भी से, मतलब ये छोटे छोटे सेंटेंस मिलकर ही अपना बड़ा क्वेश्चन बनेंगे, राइट। तो यहां पर ए इज द मदर है, ए जो है वो बी की माता है। रिश्ता बराबर में लिखा जाएगा कि ऊपर नीचे? आप कहेंगे कि माता का रिश्ता तो ऊपर नीचे लिखा जाएगा, कौन ऊपर जाएगा? A is the mother, A माता है, ए माता है तो ए ऊपर हो जाएगा और बी कहाँ हो जाएगा? नीचे। जेंडर डिफाइन करो भैया, जेंडर बताओ। तो ए माता है तो आपका क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। बी पर क्या लगाएंगे? कुछ भी नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि बी एक बेटा भी हो सकता है और बेटी भी हो सकता है। हमें खुद ही जेंडर डिफाइन नहीं, तो हमें ऐसा नहीं है कि हमें प्लस और माइनस दोनों लगा देने इस पर। यार जब अपने को पता ही नहीं है तो प्लस लगा के और माइनस लगा के क्यों, क्यों टाइम खराब करना है? अपने को तो अपना टाइम बचाना है, क्योंकि government exam is is just all about the practice and time management. इसके, इससे ज़्यादा जो है वो गवर्नमेंट एग्जाम क्रैक करने के लिए कुछ भी नहीं चाहिए। बहुत सारा नॉलेज उसको नहीं चाहिए भैया, बहुत कम नॉलेज जो है वो उसको चाहिए, क्योंकि वो कम समय में कितना काम कर सकता है यही तो है वो ऑलरेडी सरकार का जो है वो सोचना होता है इस बारे में। A is the son of B, A जो है वो बी का पुत्र है। अगर आपका पुत्र आता है, राइट, पुत्र अगर आया तो ये बताओ कि बराबर में लिखें कि ऊपर नीचे? यार सीधी सी बात है, बेटे का रिश्ता तो बराबर में तो नहीं आ सकता, सेम पीढ़ी का तो मेंबर है नहीं। अब सेम पीढ़ी का नहीं है तो यार बताओ, ए और बी को अपने को बनाना है तो ए बेटा है तो नीचे कौन सा आएगा? बेटा आएगा। बेटा है तो नीचे लिखा जाएगा, तो ए नीचे लिखा जाएगा, तो बी कहाँ आ जाएगा? ऊपर आ जाएगा। और ए बेटा है, ए बेटा है तो ए क्या हो जाएगा? प्लस। बी पर क्या लगाए? कुछ भी नहीं लगाना है। क्यों नहीं लगाना है? क्योंकि हमें बी का जेंडर डिसाइड नहीं है। बी माता भी हो सकती है या पिता भी हो सकता है। समझ में आया? आगे बढ़ो, यहां पर क्या दिया गया है? A is the daughter of B, A जो है वो बी की बेटी है। अगर ए जो है वो बेटी है तो ऊपर नीचे की बराबर, तो ऊपर नीचे आएगा बेटी का रिश्ता, ठीक है जी। तो यहां पर ए बेटी है तो ए जो है वो नीचे हो जाएगी और ए बेटी है तो ए क्या हो जाएगा? माइनस। बी का हमें वापस जेंडर डिसाइड नहीं है, पिता भी हो सकता है माता भी हो सकती है। क्लियर भाई? आगे बढ़ो, आगे क्या दिया गया है? A and B are brothers, A तथा बी जो है वो भाई हैं। भाई का रिश्ता बराबर में कि ऊपर या नीचे? तो भाई का रिश्ता तो बराबर में आएगा, हमें पता ही है। तो ए और बी जो है वो आपकी क्या हो गए? बराबर में लिखे गए, ये लीजिए। A and B are brothers, इसका मतलब क्या? दोनों भाई हैं, दोनों भाई मतलब दोनों ही प्लस है, दोनों ही मेल हैं, तो दोनों पे क्या आ जाएगा? प्लस आ जाएगा। आपका काम बन गया, डायग्राम अपना डन। यार कितने इजी इजी तरीके से अपन उड़ा रहे हैं ना। बस अगर आप ये ये समझ रहे हो ना, ये चीजें अगर आप समझ रहे हो तो सब कुछ हो गया। अब इसके अलावा अपने को कुछ नहीं करना है। यहां पर क्या दिया गया है? A is the husband of B, A जो है वो बी का पति है, हस्बैंड है। हस्बैंड का रिश्ता ऊपर नीचे के बराबर में, आप सभी का जवाब होगा सर हस्बैंड का रिश्ता और वाइफ का रिश्ता जो होता है वो तो बराबर में लिखा जाता है, तो बराबर में लिख दो यार ए और बी, ए और बी लिख दिया। लेकिन ए इज द हस्बैंड है तो ए पति हो गया। ध्यान रखो भाई, अगर हमें हस्बैंड और वाइफ का रिलेशन आता है जब भी पति और पत्नी का, तो हमें अगर एक का जेंडर डिसाइड हो जाता है तो दूसरे का अपने आप ही हो जाएगा, ठीक है ना। एक प्लस और माइनस की ही अपने को शादी करवानी है, ठीक है ना।
तो ये प्लस, तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, राइट। अब लेकिन ये भाई बहन से नजर आएंगे क्योंकि बराबर में भाई बहन भी लिखे जाते हैं। तो हस्बैंड और वाइफ का रिश्ता जब भी आए तो उनके बीच में आप क्या लगा देना, क्रॉस लगा देना। मैं इस तरीके से बॉक्स में पैक कर देता हूं ताकि मुझे अलग से नजर आ जाता है कि यार ये हस्बैंड और वाइफ है, ठीक है ना, राइट। क्योंकि अदरवाइज अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो वो भाई बहन से लग जाएंगे। बड़ा डायग्राम बन गया तो अपने को दिमाग में नहीं रहेगा ये कौन सा भाई है, कौन सी बहन है, कौन सा हस्बैंड है, सारा याद नहीं रहता। हमें तो डायग्राम बना के और उसके बेस पे जो है वो अपने को सोल्व करना होता है। आगे आओ जी, आगे अपने को क्या दिया गया है, A is the paternal uncle of B. A जो है वो बी का चाचा है। अब इसका डायग्राम बनाओ, इसके बारे में लगाओ दिमाग यार। पहले सबसे पहले तो ये देखो कि यार चाचा है तो चाचा बराबर में तो नहीं आएगा, ऊपर ही आएगा। पेटर्नल अंकल मतलब अपने पापा का भाई है, ठीक है जी। तो ये ए जो है वो चाचा है, किसका चाचा है, बी का, तो ए जाएगा ऊपर। अब बी का चाचा आप जो है ऐसे मत बना देना, ऐसा अगर आपने बना दिया तो गलत हो जाएगा। क्यों भाई, क्योंकि ये तो आपके पिता बन गए बी के, है ना, फिर चाचा में क्या फर्क रहेगा। यहां पर क्या होगा, बी के कोई पिता होंगे, राइट, और उसके जो भाई होंगे वो आपके अंकल लगेंगे बी के। तो ये जो रिश्ता जो बनेगा वो आपका अंकल का बनेगा, चाचा का बनेगा। ये वाला डायग्राम जो है वो ज़्यादा सही है, ये तो सही है ही नहीं, ज़्यादा क्या सही है, ठीक है ना, ये तो गलत डायग्राम हो गया। आगे बढ़ते हैं भाई साहब, आगे क्या दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है A is the paternal grandfather of B. A जो है वो बी के दादा है, दादा होते हैं वो हमसे एक पीढ़ी ऊपर से भी एक पीढ़ी ऊपर जाएंगे, क्योंकि अपने पापा से ऊपर की पीढ़ी के जो है वो दादाजी हो जाते हैं। तो ए फादर है किसके, बी के, तो ए फादर ग्रैंडफादर है तो ग्रैंडफादर ऊपर रहेंगे, यानी कि ए ऊपर रहेगा। तो बी के कोई पिता होंगे और उनके भी पिता जो है वो आपके कौन होंगे, ए होंगे, और ए प्लस हो जाएंगे क्योंकि दादा हैं, तो यानी कि ये दादा इस तरीके से बनेंगे। समझ में आ गया ये डायग्राम, आ गया हो जी। बहुत खास चीज, बार बार इस तरीके के सेंटेंस अपने यूज में आएंगे और उन सेंटेंस को एक बार में ही उड़ाना है, एक ही तरीके से उड़ाना है। यहां पर क्या दिया गया है, ए बी का पिता है जो सी का भाई है। अब तक हमारे पास में दो दो एलिमेंट ही आ रहे थे, ए बी का माता, ए बी की पिता, ए बी का बेटा, ए बी की बेटी, इस तरीके से आ रहा। यहां पर दो आगे, ए बी और सी आ गया, लेकिन जितना टुकड़ों में दे रखा है उसको उतना बनाओ। सबसे पहले क्या दिया रखा है, ए बी का पिता है, पिता का रिलेशन जो है वो बराबर में कि ऊपर नीचे, तो आप ऊपर नीचे कहोगे। बी का पिता है और बी का पिता हो गया तो ए जो है वो आपका क्या हो गया, प्लस, ठीक है जी, ए पिता हो गया। जो सी का भाई है, कौन सी का भाई है, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए ये क्या होता है, या जो, ठीक है ना, ये आपका क्या है, कंजक्शन वर्ड है। दो सेंटेंस को संयोजन, संयोजन शब्द सुना होगा ना, दो सेंटेंस को जोड़ने वाला। अब यहां पर जो है ना, इसकी जगह जिसका भी नाम आ सकता है हिंदी में। अब आप कहोगे सर इंग्लिश वालों के लिए क्या कोई दिक्कत कर रखी है, तो वो या वूज जो है वो आपका आ सकता है, और ये हमेशा और हमेशा जो है वो आपके सेकंड पर्सन के जो है वो आपके काम आएंगे हमेशा और हमेशा जो है वो किसके काम आएंगे, सेकंड पर्सन के। अब ये सेकंड कौन है, तो देखो इस जो से पहले दो आदमी है ना, एक तो ये हो गया, सेकंड ये हो गया। तो ये जो की जगह जो है वो आप जो किसके लिए कह रहा है, ये बी के लिए कह रहा है। जो को हटा के आप बी रख सकते हो। बी जो है वो किसका भाई है, सी का भाई है। बी जो है वो भाई है किसका, सी का। ए बी का पिता है जो सी का भाई है, तो बी भाई हो गया और बी भाई किसका हो गया, सी का भाई हो गया। ये अपने को समझ में आएगा ये चीज, ठीक है जी। ये आप जो है वो बहुत आराम के साथ में जो है वो देख लो भाई, क्योंकि यही चीज जो है वो आपको कलाकार बनाएगी। यहां पर क्या था, वापिस देखो, ए जो है वो बी का पिता है, ए पिता हो गया जो, जो वाला वर्ड जो होता है जस्ट पहले वाले के लिए, या आप ऐसे कह सकते हो सेकंड पर्सन के लिए। बी का पिता है जो किसका भाई है, सी का भाई है। हो गया समझ में। अब यहां पर जो या जिसका ही नाम नहीं आता, इसके अलावा आपका क्या आ सकता है, लेकिन आ सकता है नाम, ठीक है जी, और किंतु आ सकता है, परंतु आ सकता है, तथा आ सकता है, और आ सकता है, ठीक है जी। इंग्लिश में आ जाए, बट आ जाए, एंड आ जाए, और आ जाए, ठीक है ना। तो ये सब जो है वो किसके काम आएंगे, फर्स्ट पर्सन के। फर्स्ट कौन सा हो जाएगा, ए वाला। मतलब जब नाम आएगा, यानी कि जो या जिसके के अलावा जो कुछ छोड़ के आता है, नो कीवर्ड, मतलब कई बार कोई कीवर्ड नहीं आता तब भी आपका, तो ये सब जो है वो फर्स्ट पर्सन के काम आएंगे और सेकंड पर्सन के आपके क्या काम आएंगे, जो या जिसका आएंगे। विद्वान लोगों को समझ में आ गई होगी ये चीज, आगे बढ़ो। यहां पर क्या दिया गया है, ए बी का पिता है लेकिन सी का पति है। ए जो है वो बी का क्या है, बी का पति पिता है लेकिन सी का पति है। तो ए पिता है, ए पिता हो गया तो ए प्लस हो जाएगा, और किसका पिता है, बी का, ये बी का। लेकिन, लेकिन वाला वर्ड मैंने बताया किसके लिए काम आएगा, फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन मतलब कौन, यहाँ पर ए, तो लेकिन को हटा के जो है वो ए रख सकते हो। ए किसका पति है, सी का पति है, तो ए पति हो जाएगा सी का, तो सी क्या हो जाएगी, पत्नी। डायग्राम बनेगा इस तरीके से। ये था अपना डायग्राम का सारा मैटर, ठीक है जी। हमारे पास में तीन टाइप है, कौन कौन सा, पजल, कोडेड और इंट्रोडक्शन। तीनों को वन बाई वन में जो है उड़ा देते हैं। इस पार्ट में तो अपने को केवल और केवल अपन पजल वाले क्वेश्चन जो है वो करते हैं, बहुत आराम के साथ में, बहुत ईजी वाले तरीके से जो है वो अपन क्वेश्चन कर लेंगे। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत जो है वो आपको महसूस ही नहीं होगी किसी भी तरीके से। आगे आओ जी, सबसे पहले पहले वाला क्वेश्चन, यार क्वेश्चन का आंसर करने में ना दिक्कत होती है, ठीक है ना। आप डायग्राम अब आप बनाना सीख गए हो, बहुत आसानी के साथ में आप डायग्राम उड़ा दोगे, लास्ट के अंदर दिक्कतें आएंगी, उस दिक्कत को जो है वो अपने को लास्ट तक एक्सटेंड करना है, एक एक चीजें आपको सुनते हुए जानी है। और मैंने कहा ना कभी कॉन्सेप्ट में आपको दिक्कत नहीं आएगी अगर आप यहाँ पढ़ लेंगे। और यहाँ ये यहाँ पर पढ़ने का ना यही फायदा है, फायदा है कि बिना किसी दिक्कतों के, बिना किसी चीज़ों के, ये होल लेके, बिना शोर शराबे के अपन को जो है वो आपको कॉन्सेप्ट सिखा देंगे। आगे आओ, क्वेश्चन नंबर एक जो है वो अपने को क्या दिया गया है, ए जो है वो किसकी बहन है, बी की बहन है। डायग्राम बनाओ, बहन है बराबर में कि ऊपर नीचे, आप सबका यार एक ही कहना होगा सर बराबर में। ए बहन है तो ए क्या हो जाएगी माइनस, और बी जो है वो यहाँ पर आ जाएगा। बी जो है वो किसका भाई है, सी का भाई है। बी जो है वो भाई है तो प्लस हो जाएगा, और किसका भाई है, सी का भाई है तो बराबर में लिखा गया, ठीक है जी। सी जो है वो डी का पुत्र है, सी पुत्र है तो सी प्लस हो जाएगा, लेकिन किसका पुत्र है, डी का पुत्र है, तो डी जो है वो ऊपर आ जाएगा। अच्छा जी, अब अपने को क्या कहा है, ए का डी से संबंध जो है वो बताना है। यार सबसे ज्यादा गड़बड़ जो होती है ना यही होती है, ए का डी से संबंध बताने में। How is A related to D, English में तो बहुत जो है वो समझ में आ जाता है कि ए का रिश्ता बताना है, लेकिन यहाँ पर नहीं समझ में आता। हमें बार बार ऐसा लगेगा कि डी से मतलब बताना है तो डी का रिश्ता बताना है, नहीं नहीं, हमें रिश्ता किसका बताना है, ए का बताना है। कैसे याद रखोगे, सुनो मेरी बात, जिसके आगे से लगा हो ना डी से, तो इसका डी का मत बताओ, उसको छोड़ के बताना है। क्लियर? जिसके आगे से लगा हो उसका नहीं बताना। से का मतलब क्या होता है, मैं घर से चला तो घर से तो चलते हैं, से मतलब वहां से निकलते हैं, और तक का वहां पर जाके पहुंचते हैं, तो मतलब डी से तो चलेंगे और बताएंगे किसका, ए का। किस किस तरीके से हो सकता है, ये ऐसे पूछ सकता है ए का डी से क्या रिश्ता है, डी से ए का क्या रिश्ता है, ए डी से कैसे संबंधित है, मतलब से वाले का नहीं बताना, ये दिमाग में रखना, ठीक है जी। तो रिश्ता बताना है ए का, चलेंगे कहां से, डी से। अब बताओ यार, ये ऊपर रखा गया मतलब माता या पिता होंगे, और ये इनके बेटा या बेटी होंगे। ए माइनस है तो ए माइनस है तो आपका क्या हो जाएगा, बेटी बन जाएगा, और बेटी अगर बन जाएगा तो ऑप्शन किसको उड़ाएंगे अपन, सी वाले को जो है वो उड़ा देंगे, अपना आंसर हो जाएगा। क्यों विद्वान लोगों, क्लियर आपको कोई भी किसी भी चीज की दिक्कत आई क्या? हमने इजी वाले तरीके से जो है वो इसको उड़ा दिया। आगे बढ़ो, आगे क्या दिया गया, ए जो है वो किसका भाई है, बी का अपना जो है वो भाई है। ए अगर बी का भाई है तो उसी तरीके से रखते हैं ना, ए को बी का भाई बनाते हैं। अगर ए जो है वो बी का भाई है तो ए को हमने बना दिया भाई और बी का भाई बना दिया, राइट। पहला हो गया क्वेश्चन अपना। दूसरे वाले पे है सी डी का पिता है, कहां पर लगाए यार, ना तो सी है मेरे पास में ना ही क्या है डी है। अब दोनों ही नहीं मिले, अब क्या करें बताओ, अब अब क्या करें? आप सभी का एक जवाब होगा, या इस टाइम आप यही कह रहे होंगे सर यार इस लाइन को छोड़ दो ना, आप उसके पीछे क्यों पड़े हो। reasoning यही कहती है कि भैया जब अपना कनेक्शन नहीं बने तो आगे बढ़ जाओ। तो सी डी को होल्ड पर रख देते हैं, होल्ड पर अपने को रखना आता है बहुत अच्छे से।
ई बी की माता है, अच्छा जी बी है ना अपने पास में तो माता आ जाएगी। अब ई माता है, माता है तो कहाँ रखी जाएगी, ऊपर रखी जाएगी। तो ई जो है वो आपकी क्या हो गई, माता हो गई, माता हो गई तो आपकी क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी। अच्छा जी, इसके बाद में क्या, ए और डी जो है वो आपके क्या है, भाई है। ए और डी अगर भाई हैं तो दोनों ही भाई हैं, तो मतलब डी भी क्या हो जाएगा आपका, प्लस हो जाएगा। अब अपने पास में डी आ गया तो ये वाली जो लाइन हमने होल्ड कर रखी थी अब इसको काम में ले लेते हैं। सी जो है वो किसका पिता है, डी का। अगर सी जो है वो डी का पिता है तो पिता तो ऊपर रखा जाएगा, तो सी पिता हो गया, प्लस हो जाएगा। अब ये जो है वो बी की माता थी, ये भाई बहन है, तो या इसका मतलब ये दोनों पति और पत्नी हुए कि नहीं हुए, यही तो हुए सी और ई, क्योंकि बी की माता है तो ए की भी माता होगी, डी की भी माता होगी, और ये इसका पिता है सी, तो ये तीनों का पिता होगा, ये माता और ये पिता, तो ये पति पत्नी हुए। चलिए जी, अब अपने को क्या कह रखा है, how is E related to C, ये अपने को जो है वो फाइंड आउट करना है। सी से, से वाले का मैंने नहीं बताना है, फिर आप सुन लो, से से तो चलेंगे और बताएंगे किसका, ई का। तो सी से चलेंगे और बताएंगे ई का, तो सी ई जो है वो आपकी क्या लगेगी, पत्नी लगेगी, वाइफ लगेगी, यानी कि ऑप्शन बी, और ऑप्शन बी को हमने उड़ा दिया, अपना काम बन गया। चलिए जी, हो गया क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर, स्क्रीन को कर लो पोज यार और बता दो, उड़ा दो, किसी भी तरीके की कोई जो है वो ना नुकरी नीचे मेरे को इसमें आपका आंसर चाहिए पक्का। ठीक है जी, कर लोगे ना, आसान तो लग रहा है ना? हाँ जी, चलो तो आओ फिर। यहां पर सबसे पहले अपने को क्या दिया गया है, ए जो है वो बी की बहन है, बहन का रिश्ता बराबर ऊपर नीचे, आप सबका जवाब होगा सर बराबर में रखो ना, अब, अब तो अपने को, अब तो मास्टर है। ए जो है वो बहन हो गई है, ये लीजिए बी की बहन हो गई। सी जो है वो बी की माँ है, यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा, सी माँ है तो किसकी माँ है, बी की, तो यार ए की भी माँ है, ये अपने को कनेक्ट करते हुए चलना है, ठीक है ना। डी जो है वो सी के क्या है, पिता है। अब डी पिता है सी के तो ऊपर रखे जाएंगे तो डी हो जाएंगे पिता। अब ये देखो ये इनकी माता है, राइट, तो ये इसके आ, माता के पिता आपके क्या हो गए, नाना। ये जो है जब जब भी आप डायग्राम बनाओगे ना तो ये आप कंक्लूड करते हुए साथ साथ में चलना है, इसको बार बार गाने की जरूरत नहीं है। ई जो है वो डी की माँ है और डी की जो है वो माँ है, राइट। ये लीजिए ई हो गई माँ। ए का रिश्ता बताना है किससे, डी से, तो डी से चालू करेंगे और बताएंगे किसका, ए का। तो डी से चालू करो और ए का रिश्ता अपने बता दो। ये इसकी क्या है, बेटी, और बेटी की भी बेटी, और बेटी की बेटी जो है वो आपकी क्या बनती है बताओ, ग्रैंड डॉटर बनती है, लेकिन मैटरनल ग्रैंड डॉटर बनती है, मतलब नातिन बनती है। ये इसके नाना जी लगे और ये इसकी क्या होगी, दोहिती, यानी कि नातिन, यानी कि grand daughter, maternal grand daughter या ग्रैंड डॉटर भी अगर आपके ऑप्शन में आता है तो उसको आप टिक कर दो, ये अपना आंसर हो गया ऑप्शन डी, दोहिती जो है वो लगी। यही क्लियर हुआ होगा, यही आपका आंसर आया होगा। क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चार अपने को क्या कहता है, चलो जी यहां पर क्या दिया गया है, ए, ए के बाद में क्या लगा हुआ है, कोमा लगा हुआ है। A is the father of B and C, ठीक है ना, यही तो अपने को लिखा गया है, A is the father of B and C. तो ए को पिता बनाते हैं किसका, बी और सी का। ए तो पिता है तो ए प्लस हो जाएगा, किसका पिता है, बी और सी का पिता है, तो बी यहां पर हो गया, सी यहां पर हो गया, राइट।
आगे क्या दिया गया, बी जो है वो ए का पुत्र है। अब ये दोनों जो आएंगे ये बेटा बेटी तो होंगे क्योंकि ये तो इसके पापा हैं, तो बी तो है पुत्र, तो मतलब क्या हो गया प्लस। अब सी जो है वो ए का पुत्र नहीं है, अब सी जो है वो पुत्र नहीं है। अब यार बेटा नहीं है तो क्या होगा, फिर बेटी होगा, दो ही तो जेंडर है अपने पास में, ये लीजिए हो गया। अब क्या बताना है, सी का रिश्ता बताना है किससे, ए से। ए से चालू करो और सी का बताओ, ये बेटा और ये क्या होगी, बेटी। बेटी होगी तो मतलब आपका क्या बनेगा, डॉटर। डॉटर आपका किस में आ जाता है, ऑप्शन सी के अंदर। ऑप्शन सी को हमने उड़ा दिया। बताओ जी कितने आसान आसान क्वेश्चन है, आराम के साथ में आप कर सकते हैं, किसी भी तरीके की कोई दिक्कत जो है वो नहीं आएगी। क्वेश्चन नंबर जो है वो अपना कितना है, पांच नंबर क्वेश्चन जो है वो अपने को क्या कहता है, पी जो है वो क्यू का क्या है, भाई है। अब अगर भाई का रिश्ता अगर अपने को दे रखा है तो सीधी सी बात है कि अपने एक चीज जो है वो समझ में आ गई होगी कि भाई का रिश्ता जो होता है वो बराबर में लिखा जाता है। पी भाई है और भाई किसका है, क्यू का, ये लीजिए। आर जो है वो क्यू की मां है, आर अगर मां बनेगी तो ऊपर लिखी जाएगी, नहीं लिखी जाएगी, बिल्कुल लिखी जाएगी। आर क्यू की मां है। एस जो है वो आर के पिता है, एस पिता है तो एस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे आर के पिता। टी एस की मां है तो टी मां हो जाएगी तो और भी ऊपर रखी जाएगी। टी जो है वो एस की मां है। आर का रिश्ता बताना है, टी से संबंध बताना है, बताओ। अब आर का संबंध बताना है और किससे बताना है, टी से संबंध जो है वो अपने को बताना है। तो टी से चालू करेंगे और बताएंगे किसका, अपने को आर का बताएंगे। यार देखो ये इसका बेटा और बेटे बेटे की बेटी, तो वो आपकी क्या बनेगी, पोती बनेगी, ग्रैंड डॉटर बनेगी, ठीक है जी। तो ग्रैंड डॉटर यानी कि आपका ऑप्शन डी, और उड़ा दिया हमने क्वेश्चन, ठीक है जी। लेकिन देखो अब हम इसी तरीके के अगर क्वेश्चन करते रहेंगे तो आपको लगेगा कि यार सर बहुत आसान आसान क्वेश्चन आपने करवा दिए हैं, अब इतने आसान क्वेश्चन तो अपन कर नहीं सकते। तो ये देखो लास्ट में चीज़ें जो है वो आपकी बढ़िया ही मिलती हैं। आपको क्या दिया गया है, there are seven members A D K L R S and V. यहाँ पे सात लोग जो है वो एक परिवार के अंदर आपको दिए गए। इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो बनते हैं एग्जाम में और ऐसे क्वेश्चन से अपने को खेलना ही पड़ेगा। क्यों मैं क्यों कह रहा था कि ब्रदर इन लो ऐसा कैसा आ सकता है, देखो यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ ना ब्रदर इन लो, तो ठीक है, हिंदी और इंग्लिश पूरा क्वेश्चन इसमें आ नहीं सकता था, तो एक बार स्क्रीन पर मैंने ये सारा क्वेश्चन आपका लगाया है, एक बार इसको पढ़ लीजिए, एक बार स्क्रीन पोज करके इसका जो है वो डायग्राम बनाने की कोशिश करो और बताना क्या है ये जो है वो आपकी स्क्रीन के सामने दिया गया कि आर जो है वो एस के भाई से किस प्रकार संबंधित है, ये अपने को फाइंड आउट करना है। तो चलो भाई साहब इस पूरे क्वेश्चन को जो है वो अपन करते हैं कि यहां पर क्या इंपॉर्टेंट रहेगा। तीन पीढ़ियां, तीन पीढ़ियों का परिवार दिया है तो मतलब तीन जनरेशन अपने को बनानी है। इसी तरीके के जो की पॉइंट होंगे वहीं अपने ये क्वेश्चन जो है वो बनाएंगे। एक परिवार में सात सदस्य हैं, A D K L R S और वी, ये अपने को दिए गए। डी जो है वो ए का इकलौता पुत्र है। इकलौता पुत्र होने का मतलब क्या होता है कि बेटा एक ही है, बेटी हो सकती है, ये दिमाग में रखना, हमेशा दिमाग में रखना। डी जो है वो ए का इकलौता पुत्र है, तो ए का इकलौता पुत्र है तो ये जो है वो ए हो गया, और ए का इकलौता पुत्र जो बनाएंगे वो अपना क्या बन जाएगा, डी बन जाएगा। इस तरीके से जो के का पुत्र है, जो के का बेटा है, जो वाला वर्ड मैंने बताया ना, वो या वूज आपका किसके लिए आता है, सेकंड पर्सन के लिए। तो ये ए जो है वो बेटा है और ये बेटा किसका है आपका, के का बेटा है, तो के जो है वो यहां पर आ जाएगा, जो के का पुत्र है। ठीक है जी, ये डायग्राम बन गया अपना, तीन जनरेशन भी बन गई। एस के का ब्रदर इन लॉ है, यार के का ब्रदर इन लॉ, ब्रदर इन लॉ में हम क्या माने, साला माने, देवर माने, जेठ माने, क्या माने, जीजा माने, कुछ भी नहीं पता। लेकिन अपने को इतना तो पता है कि यार ब्रदर इन लॉ का जो रिश्ता होता है वो बराबर में लिखा जाता है। तो एस जो है वो किसका ब्रदर इन लॉ है, के का ब्रदर इन लॉ है। तो एस ब्रदर इन लॉ तो आपका क्या होगा, प्लस, इसके बराबर में लिख दिया। हमें नहीं पता अभी साला है कि जीजा है कि क्या है, ठीक है। जिसका कोई सहोदर नहीं है, जिसका मतलब किसका, के का, के का मतलब कोई भाई या बहन जो है वो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो ये आपका हो गया। अच्छा, एल के तीन जो है वो ग्रैंड चिल्ड्रन है। एल के कितने ग्रैंड चिल्ड्रन है, तीन। अब एल के तीन ग्रैंड चिल्ड्रन है तो एक चीज समझो, एल सबसे ऊपर आएगा तीसरी पीढ़ी में, ग्रैंड चिल्ड्रन होने के लिए नीचे आएगा। अब एल के तीन ग्रैंड चिल्ड्रन है तो एल यहां पर हो जाएगा, ठीक है जी। अब एक चीज और सोचो, एक चीज ये सोचो कि तीन ग्रैंड चिल्ड्रन है तो यहीं पर हो जाएंगे, और यहां पर बचे हुए आदमी जो है वो आपके कौन है, आर और वी जो है वो अपने बचे हुए हैं, ये आपके आर और वी हो गए। लेकिन अपने को सबसे पहले लाइन में अपने को क्या दिया गया था कि डी जो है वो ए का इकलौता पुत्र है, इकलौता पुत्र है, इसका मतलब एक ही बेटा है, बेटियां हो गई बाकी, तो ये आपके माइनस हो गए। यहाँ पे क्या दिया गया, एल और वी का जेंडर जो है वो अलग अलग है, डिफरेंट जेंडर है, एल और वी, यानी कि वी माइनस है तो एल क्या हो जाएगा, प्लस। अब एस ग्रैंड चिल्ड्रन है तो एल जो है वो दादा बनेगा, और दादा बनेगा तो शादी भी तो होगी। लेकिन ये देखो कि यहाँ पर एस एस के साथ में थोड़ी शादी करेगा ये, क्यों नहीं करेगा, क्योंकि प्लस प्लस साथ में शादी थोड़ी करेंगे, तो के और एल की शादी हो जाएगी, तो के जो है वो दादी बन जाएगी और ये एल जो है वो दादा बन जाएगा। ब्रदर इन लॉ कैसे हुआ कि एल और एस जो है वो आपके क्या हो जाएंगे, भाई हो जाएंगे। अब अपने को क्या कह रहा है, आर जो है आर एस के भाई से, अब एस का भाई जो है वो आपका क्या है, एल है। क्यों, क्योंकि ये जो है वो के का ब्रदर इन लॉ था, तो मतलब इसका देवर या जेठ जो है वो आपका बना। और इसके बाद में क्या कह रहा है कि एल एस का भाई जो है वो आपका क्या बना है, एल बना है। तो एल से अपने को निकालना, किसका निकालना, आर का। तो एल से चलेंगे और आर का अगर मैं बताऊंगा तो बेटे का बेटी, बेटे एल का बेटा कौन है, ए, और ए की बेटी जो है वो आर, तो उसके लिए आपकी क्या बन जाएगी, पोती बन जाएगी। पोती यानी कि ग्रैंड डॉटर, आपका ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। क्यों विद्वान लोगों, क्वेश्चन तो बढ़िया था ना। इसी तरीके के क्वेश्चन भी अपने को दिमाग में रखने हैं, क्योंकि यही क्वेश्चन जो है वो आपको अच्छा बनाएंगे, बेहतर बनाएंगे यार, राइट। आगे चलते हैं। आगे अपने को क्या कहा गया है, आगे कहा गया है कि एक परिवार में छह मेंबर है, एक परिवार में छह मेंबर है, कौन कौन, डी के, एल, एम, क्यू और आर। एक फैमिली में है, क्यू जो है वो एल का फादर इन लॉ है, ठीक है जी, ससुर है। और इसके बाद में के डी का इकलौता पुत्र और अविवाहित है। डी जो है वो आपका आर का भाई है। आर और एम का जो है वो जेंडर समान है। एल और एल के कम से कम जो है वो दो बच्चे हैं, क्योंकि अधिकतम जो है वो आपके दो बच्चे हैं। कम से कम और अधिकतम में फर्क होता है, ये जो है वो मैं आपको जरूर बताऊंगा विद्वान लोगों। यहाँ पर अपने को क्या दिया गया है, ठीक है जी, तो ये चीजें जो है वो अपने को दी गई है। और इसके बाद में अपने को क्या कहा गया है, इसका एल जो है वो एम से किस प्रकार संबंधित है, ये अपने को फाइंड आउट करना है। लगाओ दिमाग यार, यहां पर स्क्रीन पोज कर लो, क्वेश्चन करने की कोशिश करो, ऑप्शन आप सभी के सामने है। क्या आंसर करना चाहोगे अब ये आप पे। डायग्राम बनाते हैं सभी साथ में मिलकर बनाते हैं विद्वान लोगों। चलो भाई आओ, सबसे पहले अपने को क्या दिया गया है, छह सदस्य हैं, ठीक है जी। और क्यू जो है वो एल का क्या है, ससुर है। ससुर तो जानते हैं, ससुर तो ऊपर रहेगा, और क्यू जो है वो ससुर है, तो एल का ससुर है। तो एल जो है, एल के साथ में कोई जो है वो शादी करेगा, पक्का शादी करेगा, और उसके पिता जो होंगे वो आपके क्या होंगे, क्यू होंगे। तो क्यू जो है वो एल का क्या हो गया, ससुर हो गया, राइट। अब ये एल का जेंडर डिफाइन नहीं हुआ अपने को, ये पुत्रवधु भी हो सकती है तो भी तो ससुर हो सकता है, और ये दामाद भी हो सकता है तो भी ससुर हो सकता है, अपने को आइडिया नहीं है। के जो है वो डी का इकलौता पुत्र है और अविवाहित है। के जो है वो किसका इकलौता पुत्र है, डी का, और अविवाहित है। अब ना तो मेरे पास में के है ना ही आपके क्या है, डी है, लेकिन मेंबर कितने हैं, छह ही है। अब के जो है वो डी का इकलौता पुत्र है, ये लीजिए, के डी का इकलौता पुत्र हो गया, अविवाहित हो गया, हमने साइड में रख दिया, अगर जरूरत पड़ेगी तो अपन रख लेंगे, और अविवाहित है। डी आर का जो है वो आपका क्या है, भाई है, और डी जो है वो भाई है, तो भाई हो गया किसका, आर का भाई हो गया, तो ये लीजिए डी हो गया आर का भाई। आर और एम के जेंडर जो है वो आपके क्या है, समान है। आर और एम, तो आर और एम के जेंडर जो है वो आपके समान है, ये लिख दिया। एल के कम से कम जो है वो आपके कितने बच्चे हैं, दो बच्चे हैं। एल के कम से कम दो बच्चे हैं, तो मतलब दो तो मैं रख ही दूं, ठीक है जी। और क्यू के अधिकतम जो है वो आपके कितने बच्चे हैं, दो बच्चे हैं। अधिकतम मैक्सिमम जो है वो दो है, मतलब एक भी हो सकता है लेकिन दो से ज्यादा नहीं हो सकते। अब यहां पर ये एक यहां पर मेंबर आएगा, ठीक है जी, एक दो तीन चार पांच, ठीक है जी, एक मेंबर और आपका। यहां पर विद्वान लोगों अपने पास में क्या है, यहां पर तीन मेंबर जो है वो अपने को दिए गए कि डी जो है वो आपका क्या होगा, प्लस, और आर का जो है वो भाई होगा, और उसका इकलौता पुत्र जो है वो आपका के होगा। अगर मैं यहां पर डी जो है वो इस वाली जनरेशन में रखूं, ठीक है, तो डी यहां पर हो जाएगा प्लस, मैं मुझे पता है बहुत अच्छे से कि ऊपर वाली जनरेशन में नहीं आएगा, ऐसे ही रैंडम मैंने रख दिया डी और आर, और उसका इकलौता बेटा के प्लस। यार यहाँ पे लोग देखो एक दो तीन चार पाँच दो सात मेंबर कितने हैं आपके, छह ही मेंबर है, मतलब डी ऊपर वाली पीढ़ी में नहीं आएगा। अच्छा जी, ऊपर वाली अगर पीढ़ी में नहीं आएगा तो अपन मिड वाली पीढ़ी में देखते हैं। मिड वाली पीढ़ी में तो डी का कोई बेटा है तो इसका मतलब शादी भी हुई होगी, तो शादी किसके साथ में करवाएं अपन, शादी अगर अपन करवाएं एल के साथ में, किसकी, डी की, तो यार इतना तो समझ में आ जाएगा कि डी जो है वो आपका क्या होगा, प्लस होगा, और डी अगर प्लस हो गया तो एल क्या हो जाएगी, माइनस, तो ये क्या हो जाएंगे, पति पत्नी। और डी का इकलौता पुत्र जो है वो आपका क्या बनेगा, के, तो के हो जाएगा आपका प्लस। अच्छा जी, और डी जो है वो किसका भाई है, आर का भाई है, तो ये जो है वो आर हो जाएगा, लेकिन यहां पर क्या आएगा, माइनस। माइनस कौन, जो एक बचा हुआ आदमी है, डी के एल एम, एम, और एम जो है वो यहां पर, लेकिन एम क्या होगा, माइनस। क्यों, क्योंकि के जो है वो इकलौता बेटा था। अब अपने को कहा गया था कि आर और एम का जेंडर जो है वो सेम है, तो एम माइनस है तो आर भी क्या होगा, माइनस जो है वो आपका हो जाएगा। डी और आर जो है वो भाई बहन है, ये इसकी पत्नी है और ये इसके जो है वो आपके ससुर हो गए, मतलब इनके पिता, ठीक है जी, तो एल के ससुर हो गए। अब अपने को क्या पूछा कि एम से, एम से जो है वो एल किस प्रकार संबंधित है, तो एम से चलेंगे एल, तो एल क्या बनेगी, माता बनेगी, यानी कि option A, option A is the right answer. विद्वान लोगों, इस तरीके से क्वेश्चन करना होता है। ब्लड रिलेशन वाकई बढ़िया टॉपिक है, इससे नेक्स्ट पार्ट में अपन और सारी बहुत सारी चीज़ें करेंगे। उम्मीद करूंगा कि आज का जो सेशन है वो आपको बहुत पसंद आएगा, और अगर आए तो विद्वान लोगों लाइक कमेंट शेयर जो आप करना चाहते हैं, क्योंकि ये परिवार आपका है, जिसको जितना बेहतर बनाओगे ये सब कुछ आपके हाथ में है। हमारे काम में, हम, अ, हमारे हाथ में क्या है कि पूर्ण ईमानदारी के साथ में काम करना, जो कि हम कर रहे हैं। विद्वान लोगों मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें और जुड़े रहें मिशन ज्ञान के साथ। जय हिंद, जय भारत।